साथियों, जीवन जीने के लिए जो जरूरी है उसके लिए सारे प्रयासों के साथ ही जीवन बचाने के लिए जीवन बचाने के लिए जो जरूरी है उसे सर्वोच प्रात्विक्ता देनी ही पड़ेगी इस वैश्विक महामारी से मुकामला करने के लिए देश की स्वास्त सुविधाओं को तैयार करने का काम केंद्र सरकार लगातार कर रही है। अब करोना के मरीजों के इलाज के लिए देश के हिल्थ इंफास्ट्रक्टर को और मजबूत बनाने के लिए केंद्र सरकार ने आज 15,000 करोड रुपिये का प्रावधान किया है। इससे कोरोना से जूड़ी टेस्टिंग फैसलिटीज, पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विप्मेंट्स, आइसोलेशन बेट्स, आइसीउ बेट्स, वेंटिलेटर्स और अन्य जरूरी साधनों के संख्या तेजी से बढ़ाई जाएगी। साथ ही मेडिकल और पेरामेडिकल मेन पावर के ट्रेनिंग का काम भी किया जाएगा। मैंने राज्य सरकारों से अनुरोद किया है कि इस समय सभी राज्यों की पहली प्रात्मिक्ता सिर्फ और सिर्फ स्वास्त सेवाएं ही होनी चाहिए। हेल्थ केर ही प्रात्मिक्ता होनी चाहिए। मुझे संतोष है कि देश का प्राइवेट सेक्टर भी पूरी तरह से कंदे से कंधा मिलाकर संकट और संक्रमन की इस गड़ी में देश वास्यों के साब खड़ा है। प्राइवेट लेप्स प्राइवेट अस्पताल सभी इस चुनोती पूर्ण दौर में सरकार के साथ काम करने के लिए आगे आ रहे हैं। लेकिन साथियों ये भी ध्यान रखिए कि ऐसे समय में जाने अंजाने कई बार अफ्वाएं भी बहुत जोर पकड़ती हैं। और अफ्वाएं के ट्राइविल करने की ताकत भी बहुत होती है। मेरा आप से आग्रह है कि कि किसी भी तरह की अफ्वा और अद्न विश्वास से बचें। आपके द्वारा केंद्र सरकार, राज सरकार और मेडिकल फेटेनिटी द्वारा दिये गए निर्देश और सुझाओं का पालन करना बहुत जरूरी है। मेरी आप से प्रार्थना है किस बिमारी के लक्षणों के दवरान बीना डॉक्टरों की सलाह के कोई भी दवा न ले, किसी भी तरह का खिलवाड आपके जीवन को और खत्रे में डाल सकता है।